गुड आफ्टरनून सभी साथियों को। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी और जो विभूतियां हैं उनके बारे में। तो उत्तराखंड लेक्चरर स्क्रीनिंग के सिलेबस को लेके हम यहाँ पे बात कर रहे हैं और अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो शॉर्ट वीडियोज यहाँ पे हम लेके आएंगे। शॉर्ट का मतलब हमारे यहाँ पे एकदम शॉर्ट लेंथ नहीं रहेगी, लेकिन तीन से चार मिनट की वीडियोज यहाँ पे रहेंगी। हर एक टॉपिक पे यहाँ पे शॉर्ट में आपको कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा और अगर आपको पसंद आता है कंटेंट तो आप ज़रूर बताइएगा, फिर इसी सीरीज को हम थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके जो है एक एक टॉपिक को यहाँ पे कवर करने की कोशिश हमारी रहेगी। पहले नंबर पे आप देख सकते हैं प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी एवं विभूतियाँ करके आपके पास है यहाँ पर। तो प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी कौन कौन थे और कौन कौन सी विभूतियाँ यहाँ पे रही, कहने का मतलब है उत्तराखंड में। तो इसमें प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी और उनका महत्वपूर्ण योगदान आप देख सकते हैं। तो कालू मेहरा जी की बात यहाँ पे चल रही है और इनके द्वारा यानी कि इनका क्या योगदान रहा इस बारे में बात करेंगे। तो ये राज्य के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी थे। तो कालू मेहरा जी के बारे में अगर पूछा जाता है तो ये क्या थे, राज्य के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी। तो प्रथम स्वतंत्रता सेनानी की अगर बात की जाती है तो कालू मेहरा जी ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में कुमाऊं क्षेत्र में जो है अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांतिवीर नामक गुप्त संगठन बनाया था। तो यानी कि एक गुप्त संगठन इन्होंने बनाया था जिसका नाम क्या रखा है इन्होंने, क्रांतिवीर नामक गुप्त संगठन। क्रांतिवीर उस संगठन का नाम इन्होंने दिया। संगठन इन्होंने बनाया, संगठन कैसा था, गुप्त था, किसके खिलाफ, अंग्रेजों के विरुद्ध, ठीक है, बनाया गया इनके द्वारा कुमाऊं क्षेत्र में। तो उस संगठन का नाम क्या रखा गया, क्रांतिवीर रखा गया। ये चीज़ आप नोट डाउन कर सकते हैं। अठारह सौ सत्तावन प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा जी, अंग्रेजों के विरुद्ध जो है क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कुमाऊं क्षेत्र में अगर बात की जा रही है, ठीक है, कुमाऊं और गढ़वाल की अलग-अलग बात की जाती है, तो इसमें कुमाऊं क्षेत्र की यहाँ पे बात की जा रही है। कुमाऊं क्षेत्र में एक गुप्त संगठन किसके द्वारा बनाया गया है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कुमाऊं क्षेत्र में अंग्रेजों के विरुद्ध जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय एक गुप्त संगठन किसके द्वारा चलाया गया क्रांतिवीर नाम से, तो ये कालू मेहरा जी के द्वारा चलाया गया। ठीक है, बढ़ेंगे नेक्स्ट। यहाँ पे जो अगला पॉइंट हमारे पास है इसमें जयानंद भारती जी हैं। जयानंद भारती जी के बारे में आपको पता है, इन्होंने देखिए स्वामी श्रद्धानंद के शिष्य, ये किसके शिष्य थे, स्वामी श्रद्धानंद के शिष्य ने उत्तराखंड में प्रचलित कुप्रथा डोला पालकी का विरोध किया। तो डोला पालकी अगर जो है उसका विरोध, कुप्रथा जो है डोला पालकी का विरोध किसने किया, ये अगर पूछा जाएगा तो ये जो है जयानंद भारती जी के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो डोला पालकी आंदोलन से संबंधित अगर पूछा जाएगा तो जयानंद भारती, और किसके शिष्य हैं ये, श्रद्धानंद, स्वामी श्रद्धानंद के शिष्य। ठीक, बढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट की।
अगला हमारे पास है बद्रीदत्त पांडे जी, ठीक है। तो इससे पहले अगर हम डोला पालकी के बारे में थोड़ा सा बात करें, डोला पालकी क्या है? डोल का सॉरी, डोला पालकी, डोला पालकी जो है एक आंदोलन है, ये मुख्यतः दलित समाज द्वारा सामाजिक व्यवस्था के विरुद्ध किया गया, ठीक है। दलित समाज यानी कि शिल्पकार, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा इसमें। तो दलित समाज से संबंधित है ये जो डोला पालकी आंदोलन है। तो इनके द्वारा जो है समाज द्वारा जो शिल्पकार समाज था उसके द्वारा जो है सामाजिक व्यवस्था के विरुद्ध चलाया गया था, जो समाज में जो व्यवस्था चली आ रही है कुप्रथा, कहने का मतलब जैसे इसमें भी दिया है, ठीक। और ये अगर बात करें हरिप्रसाद द्वारा जो है 1911 में उत्तराखंड के दलितों के लिए शिल्पकार शब्द प्रयुक्त किया गया। अब शिल्पकार शब्द जो हमने यहाँ पे लिखा गया है हमारे द्वारा, शिल्पकार शब्द जो है किसके द्वारा जो है यूज किया गया, किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया, तो हरिप्रसाद जी के द्वारा ये यूज किया गया, ठीक है। ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है जो शिल्पकार शब्द यूज किया गया, प्रयुक्त किया गया, ये किसके द्वारा किया गया, हरिप्रसाद जी के द्वारा किया गया। कब किया गया, 1911 में, 1911 में ये जो है प्रयुक्त किया गया उत्तराखंड के दलितों के लिए, ठीक। नेक्स्ट अगर बात करें डोला पालकी क्यों नाम दिया गया, इस आंदोलन से पूर्व अगर बात करें स्वर्ण वर्ग के दूल्हा दुल्हन को पालकी में बिठाया जाता था। इस आंदोलन से पूर्व की बात चल रही है, ठीक है। तो जो सवर्ण वर्ग के दूल्हा दुल्हन हैं उनको पालकी में बिठाया जाता था, किंतु दलित वर्ग के दूल्हा दुल्हन पैदल ही जाते थे। डोला पालकी का मतलब क्या है, डोला पालकी जो जिसको हमारे उसमें डोली भी बोल दिया जाता है, ठीक है, जो शादी में, शादी विवाह में यूज की जाती है, जिसमें अधिकतर दुल्हन के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो इसके लिए ये कहा जा रहा है कि ये आंदोलन जो है पूर्व जो है पूर्व में सवर्ण वर्ग के दूल्हा दुल्हन को पालकी में बिठाया जाता था, किंतु दलित वर्ग जो थे उनके दूल्हा दुल्हन जो है पैदल जाते थे, तो इसके विरुद्ध था, ठीक है। और बात करें तो जयानंद भारती जी द्वारा ये जो है इसका नेतृत्व किया गया। कब किया गया, 1930 में किया गया। ये पॉइंट भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। 1930 में किया गया। इसका नेतृत्व कब किया गया, जो है जयानंद भारती जी के द्वारा 1930 में इस भेदभावपूर्ण व्यवस्था के विरुद्ध आंदोलन किया गया। जो डोला पालकी जो ये आंदोलन है ये क्यों किया गया, क्योंकि इसमें कहने का मतलब है ये सामाजिक एक कुप्रथा है इनका मानना था, और इसके पर, इसके जो है खिलाफ यानी कि ये आंदोलन चलाया गया जयानंद भारती जी के नेतृत्व में 1930 में। ये चीज़ आप नोट डाउन कर सकते हैं। बढ़ेंगे अगले पॉइंट की ओर। बद्रीदत्त पांडे तीसरे नंबर पे हमारे पास हैं बद्रीदत्त पांडे। इनको कुमाऊं केसरी कहा जाता है, कुमाऊं केसरी के नाम से जाना जाता है। और मैं इस बारे में पहले भी, पहले की वीडियोज में भी बात कर चुका हूँ। कुमाऊं केसरी पंडित बद्रीदत्त पांडे राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय बागेश्वर जो है, जो बागेश्वर पीजी कॉलेज है जो कठायतबाड़ा में, तो इन्हीं के नाम पे है कुमाऊं, कुमाऊं केसरी जो है पंडित बद्रीदत्त पांडे जी के नाम पे। इनको कुमाऊं केसरी के नाम से भी जाना जाता है, जैसा कि हमें यहाँ दिया भी गया है, कूर्मांचल केसरी की पदवी इनको दी गई। ठीक है, पहला पॉइंट हमारा क्या हो गया, बद्रीदत्त पांडे को जो है कूर्मांचल केसरी के नाम नाम से जाना जाता है या कुमाऊं केसरी के नाम से इनको जाना जाता है। अब देखिए कुली उतार, कुली बेगार और कुली बरदैस। आपने कुली बेगार सुना होगा, लेकिन कुली उतार, कुली बेगार और कुली बरदाइश जो है आदि के विरुद्ध आंदोलनों के सफल नेतृत्व के लिए इन्हें कूर्मांचल की पदवी दी गई। यानी कि इन्होंने इन जो आंदोलन है इनमें नेतृत्व किया, कहने का मतलब है, ठीक है, किसमें, कुली उतार में, कुली बेगार में, कुली बरदाइश, ये जितने भी आंदोलन थे आदि के विरुद्ध आंदोलनों के सफल नेतृत्व, नेतृत्व भी कैसे रहा, सफलता, यानी कि इसमें सफलता इनको प्राप्त हुई, इस कारण इनको कूर्मांचल केसरी की पदवी दी गई। कूर्मांचल केसरी की पदवी क्यों दी गई ये भी पूछा जा सकता है। बद्रीदत्त पांडे ने अगर बात करें, पांच बार जेल प्रवास की अवधि में कुमाऊं का इतिहास नामक पुस्तक लिखी थी। तो कुमाऊं का इतिहास नामक पुस्तक किसने लिखी थी ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो कुमाऊं के इतिहास, कुमाऊं का इतिहास नामक पुस्तक जो है पंडित बद्रीदत्त पांडे जी के द्वारा लिखी गई। और इन्होंने जो है अब देख सकते हैं ने पांच बार जेल प्रवास की अवधि में, पांच बार यानी कि जो जेल इनको हुई थी उस दौरान ही इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी, ये भी आप ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट को। बढ़ेंगे अगले पॉइंट की ओर। अब कुली बेगार आंदोलन की अगर बात की जाती है तो मैं यहाँ शॉर्ट में बता दे रहा हूँ ये कब हुआ था। ये सरयू नदी के किनारे, ठीक है, सरयू नदी के किनारे, जैसे कि आपको पता है उत्तरायणी का मेला भी लगता है वहाँ पर, तो सरयू नदी के किनारे जो है तेरह और चौदह जनवरी, थर्टीन और फोर्टीन, थर्टीन और फोर्टीन जनवरी की बात चल रही है, ठीक है, थर्टीन और फोर्टीन जनवरी की बात चल रही है, तेरह और चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस, ठीक है, ध्यान दीजिएगा उन्नीस सौ इक्कीस, तेरह और चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को जो है बागेश्वर में सरयू नदी के किनारे उत्तरायणी मेले में जो है बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत और चिरंजी लाल के नेतृत्व में आंदोलनकारियों ने बेगार न देने का संकल्प लिया, बेगार न देने का संकल्प लिया, इसलिए कुली बेगार के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। तो इसके संबंध में था उत्तराखंड में जो है अगर बात करें कुली बेगार प्रथा ब्रिटिश काल में जो है प्रचलित थी, ये तो आपको पता है ही। बेगार का स्वरूप जो है कुली बेगार, कुली उतार और कुली बरदाइश आदि रूपों में रहा। अब ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है जो बेगार था उसका जो स्वरूप है वो किस रूप में था, तो तीन यहाँ पे दिया गया है, कुली बेगार, कुली उतार और कुली बरदाइश, तीन रूपों में यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब कुली बेगार के अंतर्गत जो ग्रामीण यहाँ पे ग्रामीणों से जो कार्य कराया जाता था, कुली बेगार का मतलब है कुली तो आपको पता है ही, ठीक है। तो जो है इसके अंतर्गत जो जितना भी ग्रामीणों से जो कार्य कराया जाता था, परंतु उसके बदले उन्हें किसी भी प्रकार का पारिश्रमिक नहीं दिया जाता था, ठीक है। यानी कि जो काम कर रहे हैं उसके बदले जो है उनको मजदूरी नहीं दी जाती थी, पारिश्रमिक नहीं दिया जाता था, तो उसके खिलाफ ये था, ठीक। बढ़ेंगे अगले पॉइंट की ओर।
हरगोविंद पंत की बात चल रही है, ठीक है, हरगोविंद पंत जी की यहाँ पे बात चल रही है। कुली बेगार के बारे में हमने जाना, अब इसके बाद हम बात करेंगे हरगोविंद पंत जी के बारे में, ठीक है। तो इनको अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहा जाता है। तो अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ किसे कहा जाता है, ठीक है, backbone of Almora Congress, Almora Congress की बैकबोन के नाम से किसको जाना जाता है, तो हरगोविंद पंत जी को जाना जाता है। अब क्यों अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहे कहा जाता है इनको, तो इसमें आप देख सकते हैं अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहे जाने वाले पंत, यानी कि हरगोविंद पंत जी की बात चल रही है, ने कुमाऊं के ब्राह्मणों द्वारा हल न चलाने की प्रथा जो है वर्ष 1928 में बागेश्वर में हल चलाकर तोड़ा था। यानी कि कुमाऊं में जो कुमाऊं के जो ब्राह्मण हैं उनके द्वारा हल न चलाने की जो प्रथा थी, मतलब ब्राह्मण जो है हल नहीं चलाएंगे, इसकी एक प्रथा चली आ रही थी, तो इसको इन्होंने 1928 में बागेश्वर में जो है हल चलाकर तोड़ा था। इसलिए जो है, इसलिए भी इनको जो है अल्मोड़ा कांग्रेस की कहे जाने वाले, कहने का मतलब क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, सीधी सी बात करें तो क्वेश्चन एक तो ये बन सकता है कि अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ किसे कहा जाता है, तो हरगोविंद पंत जी को कहा जाता है। दूसरा जो है आ, जो ब्राह्मणों द्वारा हल न चलाए न चलाने की जो प्रथा थी उसको किसने तोड़ा, तो ये हरगोविंद पंत जी ने तोड़ा। कब तोड़ा था, 1928 में। तो ये यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। बढ़ेंगे अगले पॉइंट की ओर। नेक्स्ट हमारा जो है अगला पॉइंट आप देख सकते हैं बैरिस्टर मुकुंदी लाल, बैरिस्टर मुकुंदी लाल करके है, ठीक। वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर की बात चल रही है, 1969 की बात चल रही है, तो मैं प्रकाशित गढ़वाल पेंटिंग्स जो है इनकी अमूल्य कृति है। तो गढ़वाल पेंटिंग्स जो है पुस्तक किसकी रचना है, गढ़वाल पेंटिंग्स की बात की जाए तो बैरिस्टर मुकुंदी लाल की है, ठीक है। और कब जो है ये वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर में प्रकाशित हुई। 1969 में जो है आपको पता है नोबेल प्राइज भी मिला हुआ है, ठीक है। किसको मिला हुआ है ये आप बताएंगे, अगर आप जो है इंग्लिश लिटरेचर के भी स्टूडेंट हैं तो आप इसको इजीली बता सकते हैं, ठीक है। देखिए इसी में हम कह रहे थे 1969 में जो है नोबेल प्राइज मिला है। इसके लिए मैं आपको हिंट दे देता हूँ, वेटिंग फॉर गोडो करके है, ठीक है, वेटिंग फॉर गोडो करके उनका वर्क है तो उनको मिला है, ठीक। और रही बात नेक्स्ट अगर बात करें तो प्रसिद्ध चित्रकार मौलाराम के चित्रों को कला जगत में प्रसिद्ध करने का श्रेय इन्हीं को जाता है। तो प्रसिद्ध चित्रकार जो हैं मौलाराम जी के जो चित्र थे उनको कला जगत में जो है प्रसिद्ध करने का श्रेय किसको जाता है, बैरिस्टर मुकुंदी लाल को जाता है। तो हम यहाँ लिटरेचर की बात कर रहे थे, 1928 तो ठीक है, नाइनटीन इसकी बात कर रहे थे, सॉरी, 1969 की नोबेल प्राइज़ किसको मिला हुआ है। तो यहाँ पर अगर बात करें एक और यहाँ पे लिटरेचर के जो हमारे साथी हैं तो उनके लिए एक और है, यहाँ पे कुली नामक वर्क भी है एक, किसका है और कौन से सन में पब्लिश हो रखा है ये आप ज़रूर बताइएगा, ज़रूर इनके इन क्वेश्चंस के भी आंसर दीजिएगा, क्योंकि हम जब यहाँ पे कोई कभी भी आपने देखा होगा कि कोई किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन कराते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें किसी अन्य टॉपिक से जुड़ मिलती जुलती हैं तो उनको भी कंपेयर कराते हुए चलते हैं। कुली, अनटचेबल, ये आपको पता है, ये मुल्कराज आनंद जी के वर्क हैं। तो कब आ रखा है कुली, ये आपको बताना है। और कुली में जो है प्रोटेगनिस्ट कौन है ये भी आप ज़रूर बताएगा। वो भी समाज के अगर बात करें तो कहीं ना कहीं ये कुप्रथा से संबंधित ही है, यानी कि कुली जो है यहाँ पे जैसे इनके साथ वो हो रहा है, इनसे काम कराने के बाद भी इनको मेहनताना नहीं मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं कुली का मतलब वही उसमें भी दिखाया गया है उस वर्क में भी। इसलिए जो है चार्ल्स डिकिंस ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है मुल्क राज आनंद को। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। कैसी लगी आपको? एक शॉर्ट वीडियो ज़रूर है ये, लेकिन इस बहुत जो है वैल्यूएबल रही होगी और नॉलेजेबल रही होगी, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, thank you so much.